टुन्टनी जड़ी अपनी सौतेली मां बबली कबूतरी और अपनी सौतेली बेहन पिंकी जड़ीया के साथ रहते थी एक दिन बबली कबूतरी पिंकी के लिए बहुत सारे कपड़े लेकर आती है आरे पिंकी देख, आज मैं तेरे ली कितने सारे कपड़े लेकर आई हूँ, इनको पहन कर तो तू इतम राज कुमारी लगेगी तबी वहाँ पर टुन तुनी चड़िया आजाती है मा, मेरी पास भी कपड़े नहीं है, सबी कपड़े पटे पुराने है, कि आप मेरे ली कपड़े लेकर नहीं आई तो क्या करेगी कपड़े पहन कर, तेरे ली में कुछ नहीं लाई, तू पिंकी की पुराने कपड़े पढ़े उने पहन ली हो, ज्यादा मतित्रा तू टुन्टुनी वहां से उदास होकर बाहर चली जाती है तभी उसे उसके दोस्त मिलते है अरे टुन्टुनी, तु आज भी वही मेरे पुराने कपड़े पहन कर खूम रही है इसलिए तु कोई तुस्से बात नहीं करता चल छोड़, आज मेरा जनम दिन है दोस्तों, तु मैंने घर पर पाटी रखी है तुम सबको जरूर आना है और हाँ, टुन्टुनी, तु भी आजाना पर ध्यान रहे, कपड़े बदल कर आईयो वरना पाटी में एंट्री नहीं मिलेगी तुझे ये सब सुनकर टुन्टुनी उदास मन से अपने घर की तरफ जा रही होती है तब ही वो देखती है कि एक जादुगर कववा उसी रास्ते से बुसर रहा होता है उस जादुगर के हाथ में एक पिंजरा था जिसमें सुन्दर से चड़िया कैद होती है और वो चड़िया पिंजरे में बहुत उतास बैटी होती है आरे ये चड़िया कितनी उदास लग रही है जरूर इस जादुगरने से कैद में रखा है इसलिए उदास है मुझे इसकी मल्क करनी चाहिए पिर तुन्टुनी उस जादुगर के पीछे-पीछे चलने लगती है ताकि वो उस चड़िया को आजाद कर दे तब ही थोड़ी तरपा चलते-चलते जादुगर थक जाता है और वो पानी पीने के यद जगा रुखता है टुन्टुनी चड़िया पिंजरे को उठाकर वहां से भाग जाती है, ये सब जादुगर देख लेता है और वो भी उसके पीछे भागने लगता है, फिर थोड़ी दूर और पहुंचने पर वो पिंजरा खोल देती है और चड़िया को आजाद कर देती है, चड़िया पिंज परिसान नहीं पहुंचा हूंगी मैं परी हूं मुझे उस जादुगर ने अपनी जादु से एच चुड़िया बना दिया और इस पिंजरी में कैद कर लिया था लेकिन तुमने मुझे आकर उस जादुगर की कैस से छुड़ा लिया तब ही वो जादुगर वहां आ जाता ही एच चुड़िया तेरी हिम्मत कैसे हुई इस पिंजरे को लेकर भागने की चल मेरा पिंजरा वापस दे नहीं नहीं ये पिंजरे से मत दे ना वरना ये फिर से मुझे इसमें कैद कर लेगा तू मानेगी मेरी बात या नहीं तू जानती भी है मैं कितना खतरनाक हूँ चुप चाप इस पिंजरे को मेरे हवाले कर दे वरना तुझे अपने जादू से पत्थर बना दूँगा अरे जाओ तूम खतरनाक कम नोटंकी वाली जाबा लग रही हो नोटंकी तू जानती नहीं है अभी मेरी शक्तियों को मैं एक पल में पत्थर को पानी और पानी को पत्थर कर सकता हूँ अच्छा तू तू तरह ये सामने रखी हुए पत्थर को शीशा करके दिखाओ तूम में मादू तूमको पिर जादूगर अपनी जादू की छड़ी को माता है और सामने रखी पत्थर को वो एक पल में शीशा बना देता है देखा चड़िया और कोई सबू चाहिए तुझे चल अब फटा फट मेरा पिंजरा मुझे वापस कर नहीं अभी नहीं ऐसा जादू तर छोटा मुटा जादूगर कर लेता है मैं तो तुमको तभी मानूंगी जिब तुमें शीशे को तोटा बना दोगे जादूगर अपने सामने रखी शीशे की तरफ छड़ी गुमाता है और उस शीशे पर जादूगर कहीं चहरा आ रहा था और छड़ी गुमाते ही वो जादू शीशे से रिफ्लेक्ट होकर जादूगर पे बढ़ जाता है जिससे वो जादूगर खुद तोटा बन जाता है तब ही टुन्तूई भाग़ दूए जाती है और जादुगर को सी के पिंज़रे में पकड़ कर बंद कर देती है, और वो पिंज़रा उस परी को सौंप देती है आरे वा, तुमने तो बहुत चदुराई और आसानी से इस जादुकर को हरा दिया अब ये जादुर किसी को भी परिशान नहीं करेगा और तुमने जो अजमस्पर इतना बड़कार किया है मैं इसको कभी नहीं बोलूँगी इसलिए तो मुझे अपनी कोई भी खुआईश बताओ मैं वा पूरे कर दूँगी मेरी पास कोई अच्छे कपड़े नहीं है इसलिए मेरा कोई दोस्त भी नहीं है आप मुझे क्या अच्छे कपड़े दे सकती हो तभी वो परी चुटकी बजाती है और एक सुंदर सा गाउन सामने आजाता है ये लोग ये अपसे तुम्हारा रे और ये कोई मामूली गाउन नहीं ये जादुई गाउन है अगर तुम इसे पहनोगी तो सभी पक्षी तुम्हारी तरफ या करशित होंगी ये गाउन हमेशे सापी रहेगा ये कभी गंदा नहीं होगा बस तुमको मंत्र बोलना पड़ेगा ये हमेशे तुम्हारी मलग भी करता रहेगा तुम जो भी कहोगी ये गाउन को सारी कम चटकियों में कर देगा बस तुमको एक बात कर दियान रखना है ये गाउन सिर्फ तब तक ही साप और जादूी रहेगा जब तक तुम्हारी मन साप होगा अगर तुम्हारी मन में चल कपट और लाला चा जाएगा तब इसकी शक्तियों से दिन चली जाएगी आप तुम इसे रख लो और मैं चलती हूँ परी वो गाउन टुम्हारी को देकर वहां से उड़कर चली जाती है टुम्हारी भी परी की पात माल लेती है और वो गाउन लेकर घर आ जाती है किया ये सच में कोई जादूी गाउन है किया एक बल से पहन कर देखती हूँ थोड़ी दिर पर टुन-टुनी वो गाउन पहन कर कमरे में आती है और शीशे के आगे खड़ी हो जाती है अरे वाँ मैं कितनी अच्छी लग रही हूँ इस गाउन में शुकरिया हो जादी पड़ी का जिसने मुझे गाउन दिया पर टुन-टुनी वो गाउन पहन कर गोलू की जनम दिन में जाती है तबी वहाँ पर खड़ी सभी पक्षी टुन-टुनी को देखकर चौंग जाते है उनकी नज़रे टुन-टुनी से हटती ही इस तरह टुन-टुनी अपनी जिंदेगी आराम उसकुन से बिताने लगी सुन्दरवन के जंगल में कालू को अपनी पत्नी और बोड़ी माबाप के साथ रहता था कालू फल पेचा करता था एक दिन जब कालू शाम को फल पेच कर घर आया तो अपनी पत्नी को काम करता देखकर उससे कहता है अरे तुम आ गई माय केसे? चलो अच्छा हुआ, रोज रोज भोजन पकाते पकाते मैं ठक जाता था ये चुला चौकी का काम तुम ही अच्छे से करती हो अब आ गई हो तो एक कप मेरे लिए चाय बना दो तुमारे हाथ की बनी हुई चाय पिये तो हफ्ते घुजर गए कालु को अपनी पत्नी की तारीव करता है लेकिन तुन्टुनी घुस्से से फूट पड़ी तब तक आपनों कॉमेंट पे बताएं वन नाइंटीन टु एट किसने होते है रहने दो बनकरू में इतारीव करना मैं तो नौकरानी हूँ इस घर की दिन भर बस घर का काम करती रहूँ और एक तुम्हारे पोड़े माबाब है दिन भर में तीन बार खाते है और बैठ कर मुझे पर उसम चलाते हैं उस्से घर के काम नहीं होते कब से कह रही हूँ अलग घर लेलो पर नहीं तुम्हें तो बिला अपने माबाब की नीली भी आती अरे टुन्टुनी ये तुम कैसी बाते कर रही हो वो अगर मेरे माबाब है तो तुम्हारे भी साससुर है उनके लिए तुम्हारा भी फर्ज बनता है मैं कह देती हूँ या तो तुम मुझे नया घर लेकर दो वर्णा में अपनी माई के चली जाओंगी मेरे भाया की दो दो कोटिया खाली पड़ी है बस मेरे कहने की तेर है पिंटुनी पड़ बड़ाती हुए अपने काम में लग गई तब ही वहाँ टाल पर बैठे कालु की माता पिता चिलाते है आरे यो पहू लगता ही आज बारिश होगी ना जाने कहां से काले काले बातल आ गई बहाराख सामान हटा दे जाओ जागर देखो तुम्हारे माबाप का बुलाब आया है कालू को अपने माबाप की पास जाता है तब ही तेज बारिश शुरू हो जाती है अरे बाबरे इतनी तेज बारिश इस मौसम में तो कभी इतनी तेज बारिश नहीं होती दीरे दीरे रात हो जाती है लेकिन बारिश नहीं रुकती इसी तरह सभी बोजन करकी सो जाते हैं अच्छानक उनकी घर का इकिस्ता जिसमें माता पिता सो रही थी वो गिर जाता है और कालू की बोड़े मापाप उसमें दब जाते हैं बचाओ, बचाओ, कालू बेटा, हमें बचाओ ये क्या हो गया पिता जी, आप चिंदा ना करें, मैं अभी आपको बचाता हूँ माजी, माजी आप ठीक तो है ना लेकिन कालू की माँ कोई जवाब नहीं देती बेटा, तेरी माँ को क्या हुआ, वो कुछ बोल क्यों नहीं रही है मुझे छोड पहले अपनी माँ को पाहर निकाल किसी तरह टुन टुरिया कालू मिलकर, अपनी पूरी माँ को मलवे से बहार निकालते है लेकिन उसकी मा मर चुकी थी मा ये क्या हो गया मा आप हमें चोड़ कर क्यों चाने गई सुनिए जी अब रोने का वक्त नहीं है जल्दी बाबुजी को बहार निकालते है ऐसा नहों कि बाबुजी अपने मुझ से अशुब बाते मत निकालो मेरे बाबुजी को कुछ नहीं होगा कालु को अपने पिता को भी मलवे से बहार निकालता है लेकिन वो दम तोड़ चुके थे मैं तो बरबाद हो गया पिता जी भी नहीं रहे तंटुरी कालु को एकी हिम्मत बनाती है अब रोने से कोई पायदा नहीं जाई नादान मत पनो अगर तुम्हें कुछ हो गया तो तुम्हारे आने बाले बच्चे को कौन समभालेगा जो होना तो हो गया अब जती चलो यहां से किसी तरह तंटुरी कालु को लेकर वहां से जाती है फिर वो तोने तूटे पेड के टाल पर बैठ कर अपनी जान बचाते हैं अगली सुभा बारिश रुख जाती है तुम्हें जल्दी से किसी सुरवशिस्तान पर ले चलिए बन्ना यह अंड़ा पानी में गिर जाएगा कहां लेकर जाऊं तुम्हें चारों तरफ बस पानी पानी नजर आ रहा है मैंने अपने माबाप को तो खो दिया इस बारिश में लेकिन अब मैं अपने बच्चों को नहीं खो सकता मैं कुछ करता हूँ कालू अपनी नजर इदर उदर दोडाता है तब उसे दूर एक पेड़ पर एक बहुत बड़ा अंड़ा रखा वो दिखाई देता है तू हिम्मत रख हो गया इंतिजाम मैं अभी आया कालू को वो तुरंत उस पड़ी से अंड़े की पास जाता है वो एक शेत्र मुर्क का पुराना अंड़ा होता है और अंडर से वो सूखा और खाली होता है पुराना होने की वज़ा से वो एक सकत पत्तर बन चुका था कालू को उसमें खिड़की दर्वाजा बना कर उस अंड़े के एक सुंदर गर बना देता है फिर टुन टुनी और कालू का हुआ अंड़ा घर में अपना अंड़ा रख देते हैं और कुशी कुशी रहने लगते हैं